Hello and welcome to Tali Express, your one-stop destination for all entertainment news. Well, दोस्तो, इंडिन आइडल कॉंटेस्ट इन दिबोश मिता के पिता ने दिया है उन्हें सबसे कीम्ती तौफा. जी हाँ, आज दिबोश मिता की वज़ा से ही उनके घर में जल रहे हैं घीं के दिये. दिबोश मिता के पिता ने आकर बताया कि किस तरह से उनकी जिन्दगी में एक बड़ा बदलाव लेकर आई है उनकी बेटी दिबोश मिता. उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा, जब बताते बताते उनकी आँके छलग गई. और दिबोश मिता तो खुशी से जैसे पागल ही हो गई. बताएंगे आपको इंडिन आइडल से आ रही इस वक्त की सबसे बड़ी गुड नियूस के बारे में. लेकिन उससे पहले चानल को आप जरूर सबस्क्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिलकुल न भूले. वल दोस्तों इंडिन आइडल में मौझूद कॉंटेस्टेंट दिबोश मिता रॉय को वेस्ट बेंगॉल सरकार ने स्पेशल योजना के तहत कई सारे इनाम देने का वादा किया था. और ये सिर्फ वादा नहीं, बलकि उनके घर परिवार को सच में वो सारे तोफे और वो सारी पैसिलिटीज दी गई, जो सुकन्य योजना के तहत ना सिर्फ सेंटर सरकार ने बलकि स्टेट की जो गवर्मेंट है उन्होंने भी निरधारित गिया था. और दिबोश मिता के पिता आये स्टेज पर और उन्होंने अपनी खुशी जाहर करते हुए कहा कि हमारी बेटी दिबोश मिता ने हमारी जिंदगी को बदल दिया है, हमारी किसमत को बदल दिया है, उनके पिता की सरकारी नौकरी लगी है और उनकी काबिलियत पर उन्हें ब दिबोश मिता की वज़ा से हुआ है और यही वज़ा है कि वो दिबोश मिता के लिए एक बहुत ही प्यारा तौफा लेकर आए हैं वो दिबोश मिता के लिए मा सरस्वती की बड़ी और बहुत खुबसूरत मूर्ती लेकर आए क्योंकि दिबोश मिता हमेशा से ही मा सरस्वती की मूर्ती अपने पास चाहती थी ताकि वो जब जब प्राक्टिस करें मा शारता का आशिरवाद ले सके और स्टेज पर जैसे ही उनके पिता ने उन्हें वो मूर्ती दी दिबॉश मिता की खुशी का ठिकारा ही नहीं रहा वो खुशी से जूम उठी और इसी के साथ साथ दि दिबॉश मिता के पास कभी भी सोने का कोई भी आइटम था नहीं और हमेशे अपने घर की लक्षमी को हर परिवार के लोग सोने का कोई न कोई गहना देते ही हैं सबसे पहले सोने की चेन इंडिन आइडल के सभी कॉंटेस्टेंट्स ने दी थी लेकिन एक बहुत ही खास त जितना कर सकूंगा मैं जरूर अपनी बेटे के लिए करूंगा यह देखकर दिबॉश मिता तो इमोशनल हुई लेकिन हर कोई इमोशनल हो गया नहा ककड के तो आसो निकल आए वैल आप क्या कहेंगे हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूले